Hello and good evening. Cricket Apna channel पे आज काफ़ी दिन के ब्रेक के बाद मैं आपके सामने फिर से हाजिर हुआ हूं। और अभी हमारी इंडिया टीम जो कि T20 world cup जीतने के बाद में अभी एक्टिव Cricket से बहुत दूर थी, लेकिन अब चूँकि सीजन स्टार्ट हो चुका है और भारत का जो है पहली जो सीरीज है Test Series जो कि एक्चुअल Cricket है, वो इंडिया में अगेंस्ट Bangladesh के स्टार्ट हो रहा है। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अभी जस्ट कंक्लूडेड सीरीज जो कि पाकिस्तान और Bangladesh के बीच हुई थी, पाकिस्तान में ही, वहाँ पर Bangladesh ने किस तरीके से पाकिस्तान का वाइट वॉश किया था ये सभी ने देखा। किस तरीके से Bangladesh ने शानदार प्रदर्शन करके पाकिस्तान को हराया है। पाकिस्तान जो कि एक बहुत काफ़ी टफ टीम मानी जाती है हर फॉर्मेट में, लेकिन जिस तरीके से Bangladesh ने डिटरमाइंड होकर के खेला वो काबिल तारीफ़ है। और Bangladesh की टीम अभी जो है फ़िलहाल अभी जो पीछे पास्ट में या अभी प्रेजेंट में कह लीजिए कि जिस तरीके से वो हर फॉर्मेट में, चाहे T20 हो, चाहे आपका वनडेयर्स हो, चाहे आपके टेस्ट मैचेज हो, जिस तरीके से वो प्रदर्शन कर रही है तो उससे उनके जो है काफ़ी मतलब उनसे भी होप बनती है। तो इस तरीके से देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि जो सीरीज हो रही है इंडिया में, हालांकि इंडिया टीम को इंडिया में ही उनकी घरेलू ज़मीन पर हराना बड़ी बड़ी टीमों के लिए बहुत बड़ी चुनौती है, लेकिन you never know, cricket में दिन की बात होती है। एक गेंद बैट्समैन के लिए ख़राब, एक गेंद, वन बॉल is enough. तो हम ये नहीं कह सकते, तो किसी को भी कमतर आंकना इस समय प्रेजेंट सिनेरियो में ये बिल्कुल भूल होगी। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारे सेलेक्टर्स ने, हमारे मैनेजमेंट ने जो टीम चुनी है, बेस्ट टीम चुनी है, और जो ये टीम जो है 100% ज़रूर जो है क्लीन स्वीप करेगी, ऐसा हमें पूरा विश्वास है। मैं बात करूं कि जो टूर प्रोग्राम है इंडिया Bangladesh का, वो इस तरीके से, जो पहला टेस्ट मैच है वो चेन्नई में खेला जाएगा 19 से 23 सितंबर के बीच में, और दूसरा मैच जो है वो 27 तारीख से 1 अक्टूबर के बीच में खेला जाएगा। टीम है, जो टीम का इंडिया का कॉम्बिनेशन है वो Rohit Sharma, Yashasvi Jaiswal, Shubman Gill, then Virat Kohli, then KL Rahul, then Sarfaraz Khan, then Rishabh Pant as a wicket keeper, Dhruv Jurel stand by wicket keeper, then Ravichandran Ashwin, then Jadeja, then Axar Patel, then Kuldeep Yadav, Siraj, Mohammed Siraj और आकाशदीप, बुमराह एंड यश दयाल। ये हमारी टीम का कॉम्बिनेशन है। तो बड़ी बैलेंस टीम चुनी है सेलेक्टर्स ने, और सभी का मतलब जितने बैट विकेट जितने बैट्समैन, जितने बॉलर्स, ऑलराउंडर्स, सभी को मिक्सअप किया है। और ये फाइनल 11 जब विकेट को देख करके ही फाइनल 11 चुनी जाएगी as per choice of the captain, तो वो बात की बात है। But as of now on papers India team looks very very strong. हम अगर इंडियन स्क्वाड की बात करें, यानी हाईलाइट्स अगर देखें, तो आकाशदीप जो है सेलेक्टेड हैं, आकाशदीप को सेलेक्ट किया गया है। Pant is back. Pant के बारे में इसलिए पंत is back कह रहा हूँ क्योंकि पंत आफ्टर the accident जो है टेस्ट Cricket में अपनी वापसी करने के लिए जा रहे हैं। Dhruv Jurel और Sarfaraz Khan को रिटेन किया गया है उनके प्रीवियस परफॉर्मेंस के हिसाब से। Then यश दयाल को डेब्यू करने का मौका मिला है। जडेजा, अश्विन, कुलदीप एंड Axar Patel, ये क्वार्टेट होगा हमारी स्पिन अटैक का। और स्पीयर हेड हमारे होंगे जो जिसको लीड करेंगे हमारे बुमराह साहब, Mohammed Siraj, आकाशदीप और यश दयाल। सो एक बैलेंस साइड है बिल्कुल, और हम इस टीम से पूरी अपेक्षा रखते हैं कि ये टीम जो है पूरा क्लीन स्वीप करेगी आने वाली सीरीज़ में। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि जिस तरीके का प्रदर्शन अभी बांग्लादेश में ने किया है पाकिस्तान में, पाकिस्तान की ज़मीन पे ही पाकिस्तान को हरा के आना बहुत कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। लेकिन ये इंडिया के लिए एक वेकअप कॉल भी हो सकती है कि आपको कमतर करके बिल्कुल भी नहीं आंकना है बांग्लादेश की टीम को। बांग्लादेश की टीम में इस समय लिटन दास जो है बहुत खतरनाक बल्लेबाज के रूप में उभर करके आ रहे हैं। रहीम उनके विकेट कीपर बैट्समैन, वो भी बहुत जल्दी विकेट देने वालों में से नहीं है। सकीबुल हसन बहुत मजे हुए ऑलराउंडर हैं उनके। तो कुल मिला के मेरे कहने का मतलब है उनकी जो स्पिन अटैक है प्लस उनका जो बैटिंग का कॉम्बिनेशन है वो भी बहुत अच्छा है। एट एनी गिवन डे वो भी बहुत अच्छा प्रदर्शन करने की ताकत रखते हैं। तो उनको कमतर आंकने की भूल हमें नहीं करनी और ना ही हमारी टीम करेगी, ये I am dead sure. तो होपफुली हम आशा करेंगे Rohit Sharma एंड कंपनी से कि वो 2-0 से क्लीन स्वीप करें और इंडिया को ज़रूर इन मैचेज में विजयी बनवाएं। एक बात और महत्वपूर्ण है कि हमारे कोच Gautham Gambhir जो कि अभी न्यूली अपॉइंटेड हुए हैं राहुल द्रविड़ की जगह पे, उनके लिए भी ये फर्स्ट सीरीज होगी।
first Test Series होगी as a coach. So 100% है Team India उनको उनकी फर्स्ट सीरीज से ही एक विनिंग नोट में लेके चलना चाहेगी। So hopefully all the best. Hopefully India team will play very well, very good cricket. Both the team will play a good cricket, and whoever will play a good cricket on that particular day, that team is going to win the series. So thank you, thank you very much.